Hello friends, welcome to A twenty four knowledge official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे high court at Calcutta Calcutta high court की न्यू रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन के बारे में और इसकी एलिजिबिलिटी कंडीशंस के बारे में। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर जो ये वैकेंसी या नोटिफिकेशन इनवाइट की गई है Calcutta High Court द्वारा, वो फ्रेंड्स आपके यहाँ पर वेरियस पोस्ट के लिए है, जिसमें data entry operator, system analysis, system यहाँ पर सीनियर प्रोग्रामर की और सिस्टम मैनेजर की वैकेंसी आपकी रहेगी और आप इसमें अप्लाई ऑनलाइन कर सकते हैं। पोस्ट ये टेम्परेरी है, पर इनको फ्रेंड्स बाद में परमानेंट कर दिया जाएगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो ये फॉर्म है, सबसे पहले डाटा एंट्री ऑपरेटर की बात कर लेते हैं। तो यहाँ पर फ्रेंड्स 153 153 पोस्ट आपकी रहेंगी। लेवल 6 का आपका पे स्केल रहेगा, जिसमें 22,700 से 58,500 रुपये आपको सैलरी मिलेगी। और यहाँ पर फ्रेंड्स अगर आप कैंडिडेट हैं, S C S T candidate है वेस्ट बंगाल के, तो 400 रुपये फीस आपको देनी होगी। और इसके अलावा अदर स्टेट कैंडिडेट या फिर आप जनरल कैंडिडेट हैं, ओबीसी कैंडिडेट हैं, तो 800 रुपये फीस आपको यहाँ पर पे करनी होगी। सिस्टम एनालिसिस प्रोग्रामिंग की जो वैकेंसी है, यहाँ पर 3 वैकेंसीज रहेंगी। लेवल 16 आपको मिलने वाला है। 600 रुपये फीस है S C S T West Bengal के लिए और अदर के लिए 1200 रुपये फीस रहेगी। सैलरी आपकी 56,100 रुपये से 1,44,300 के बीच आपकी यहाँ पर रहने वाली है। सीनियर प्रोग्रामर की जो वैकेंसी है, यहाँ पर फ्रेंड्स एक वैकेंसी है। लेवल 17 का आपको पे स्केल मिलेगा। 67,300 से 1,73,200 रुपये आपका पे स्केल या सैलरी रहने वाली है। 700 रुपये फीस है S C S T West Bengal के लिए। अदर स्टेट कैंडिडेट के लिए यहाँ पर 1500 रुपये फीस रहेगी। इसके बाद है सिस्टम मैनेजर की वैकेंसी, 2 वैकेंसीज रहेंगी। लेवल 17 का आपको यहाँ पर पे स्केल मिलेगा, मीन 67,300 से 1,73,000 रुपये सैलरी, 700 रुपये फ्रेंड्स यहाँ पर S C S T West Bengal के लिए और 1500 रुपये यहाँ पर फ्रेंड्स आपके रहेंगे अदर कैंडिडेट्स के लिए। अब सबसे बड़ी बात यहाँ पर फ्रेंड्स ये है कि जो वैकेंसी आपके डीईओ के लिए है, इसमें ही 153 वैकेंसीज हैं और आप इसमें आवेदन कर सकते हैं अगर आप इसमें आवेदन करना चाहें तो। और इसके अलावा जो भी पोस्ट है उनमें वैकेंसीज कम है, पर अगर आप एलिजिबल हैं तो आप इसमें अप्लाई कर पाएंगे। बात करते हैं सबसे पहले डाटा एंट्री ऑपरेटर की, तो आपका माध्यमिक एग्जामिनेशन पास आउट होना West Bengal board of secondary education से या फिर उसके इक्विवेलेंट किसी भी बोर्ड से या इंस्टीट्यूशन से आपने इसको पास आउट किया है, आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। एक साल का डिप्लोमा कंप्यूटर एप्लीकेशन में आपके पास होना चाहिए और फ्रेंड्स आपकी जो स्पीड है 8000 की डिप्रेशन पर आवर आपके पास होनी ज़रूरी है। अगर फ्रेंड्स आपके पास यहाँ पर बैचलर डिग्री है और आपके पास एक्सपीरियंस है तो आपको एक्स्ट्रा प्रेफरेंस यहाँ पर मिल जाएगी। बाकी फ्रेशर कैंडिडेट भी इसमें आवेदन कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट वैकेंसी जो है सिस्टम एनालिसिस प्रोग्रामिंग की, यहाँ पर बैचलर डिग्री इंजीनियरिंग या टेक्नोलॉजी में आपसे मांगी गई है, या बैचलर डिग्री है आपके पास इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में, या फिर मास्टर डिग्री है कंप्यूटर एप्लीकेशन में और 5 साल का एक्सपीरियंस है, आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। सीनियर प्रोग्रामर में फ्रेंड्स बैचलर डिग्री आपके पास इंजीनियरिंग या टेक्नोलॉजी या bachelor degree in information technology या फिर मास्टर डिग्री कंप्यूटर एप्लीकेशन के साथ 10 साल का एक्सपीरियंस आपसे मांगा गया है।
इसके बाद सिस्टम मैनेजर के लिए बैचलर डिग्री आपके पास इंजीनियरिंग या टेक्नोलॉजी में, बैचलर डिग्री इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में या फिर मास्टर डिग्री कंप्यूटर एप्लीकेशन में है और 10 साल का एक्सपीरियंस है तो आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। मेनली यहाँ पर डीईओ की ऐसी वैकेंसी है जिसमें आप आवेदन कर सकते हैं अगर आप फ्रेशर कैंडिडेट हैं तो। इसके बाद friends age criteria data entry operator के लिए 18 से 40 साल रहेगा और ये जो एज है ये एक एक दो हज़ार इक्कीस को काउंट होने वाला है। रिजर्व कैंडिडेट को अपर एज में छूट मिल जाती है। इसके बाद फ्रेंड्स सिस्टम एनालिसिस के लिए 26 से 40 साल, सीनियर प्रोग्रामर के लिए 31 से 45 साल, सिस्टम मैनेजर के लिए भी 31 से 45 साल आपका एज क्राइटेरिया रहेगा। अब यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट है मोड ऑफ सिलेक्शन, जो कि डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए फ्रेंड्स आपको यहाँ पर कंप्यूटर टेस्ट होगा, आपका कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी टेस्ट होगा जिसमें general knowledge, mathematics and English language से रिलेटेड क्वेश्चंस होंगे। ओएमआर बेस्ड पेपर या कंप्यूटर बेस्ड पेपर आपका हो सकता है। 50 क्वेश्चंस होंगे और हर एक क्वेश्चन के 2 मार्क्स आपको यहाँ पर मिलेंगे। इसमें फ्रेंड्स टोटल जो मार्क्स हैं वो आपके 100 रहेंगे और यहाँ पर फ्रेंड्स हर एक क्वेश्चन का जैसे मैंने कहा आपको एक नंबर मिलेगा और नेगेटिव मार्किंग यहाँ पर एक नंबर की रहेगी। हर एक गलत आंसर पर आपका एक नंबर कट जाएगा। ड्यूरेशन इस एग्जाम की फ्रेंड्स से एक घंटा रहने वाली है और पासिंग मार्क्स फ्रेंड्स से कम से कम 40% या 40 मार्क्स आपको लेके यहाँ पर आने होंगे। फेज फर्स्ट फ्रेंड्स जो एग्जामिनेशन है उसके बेसिस पर आपको फेज टू के लिए बुलाया जाएगा, जिसमें friends data entry speed test आपका होगा और डिप्रेशन टेस्ट जो है फ्रेंड्स यहाँ पर 400 मार्क्स का होने वाला है। फेज थ्री यहाँ पर होगा शॉर्टलिस्टेड कैंडिडेट जो कि फेज टू से शॉर्टलिस्टेड होंगी, उनको बुलाया जाएगा इंटरव्यू या फिर वाइवोस टेस्ट के लिए जो कि 100 मार्क्स का होगा। तो ये आपका सिलेक्शन प्रोसीजर आपका रहने वाला है डीईओ पोस्ट के लिए। दोबारा मैं आपको शॉर्ट में बता देता हूँ। सबसे पहले आपका होगा कंपिटेटिव एग्जाम जो कि आपका ओएमआर या फिर आपका कंप्यूटर पे हो सकता है। इसके बाद आपको बुलाया जाएगा स्किल टेस्ट के लिए या फिर डाटा एंट्री स्पीड टेस्ट के लिए और उसके बाद आपको बुलाया जाएगा इंटरव्यू या वाइवा वॉस के लिए। तो यहाँ पर फ्रेंड्स जो आपका एग्जाम का पैटर्न है वो इस तरह से रहने वाला है। इसके बाद सिस्टम एनालिसिस प्रोग्रामिंग की जो वैकेंसी है यहाँ पर फ्रेंड्स आपका जो एग्जाम है 200 नंबर्स का होगा और यहाँ पर फ्रेंड्स सिक्योरिंग अगर आप करते हैं 60% मार्क्स को तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपको बुलाया जाएगा 50% नंबर वाले इंटरव्यू के लिए। यहाँ पर फ्रेंड्स आपको देखिए दो घंटे का आपको समय मिलने वाला है और किस किस सब्जेक्ट से रिलेटेड क्वेश्चंस होंगे कंप्यूटर प्रोग्रामिंग में वो टॉपिक्स आपको यहाँ पर प्रोवाइड किए गए हैं। इसके बाद सीनियर प्रोग्रामर में फ्रेंड्स आपको एग्जाम और वाइवा वॉस दोनों ही देने होंगे, जिसमें फ्रेंड्स दो सौ नंबर्स का आपका रिटर्न होगा और 50 नंबर का आपका इंटरव्यू होगा। दो घंटे का आपको समय यहाँ पर मिलने वाला है। सिस्टम मैनेजर में भी फ्रेंड्स यहाँ पर एग्जाम और वाइवा वॉस आपका होने वाला है और सेम आपका यहाँ पर भी पैटर्न रहने वाला है। तो ये जानकारी आपको दी गई है। मेनली हम यहाँ बात कर रहे हैं इस वीडियो में डीईओ पोस्ट के लिए, means data entry operator post के लिए, क्योंकि वहां पर कोई भी एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड नहीं है। तो वहां पर फ्रेंड्स अगर आप आवेदन करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। अगर आपके पास एक्सपीरियंस है तो भी आप इसमें आवेदन कर पाएंगे।
इसके बाद यहाँ पर स्पोर्ट्स पर्सन की एलिजिबिलिटी कंडीशंस, पीएच कैंडिडेट की एलिजिबिलिटी कंडीशंस को आपको यहाँ पर प्रोवाइड किया गया है, जो कि आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं अगर आप इन कैटेगरी से आते हैं या बिलोंग करते हैं तो। तो यहाँ पर फ्रेंड्स जो आपका फॉर्म है, जब आप इसको फिल करेंगे आपको एक रजिस्ट्रेशन नंबर या application registration number ARN number generate होगा और इसका जो फाइनल प्रिंट आउट है वो निकाल कर अपने पास आप रख सकते हैं। और एक बार यहाँ पर डाटा को सबमिट करने के बाद आप कोई भी चेंजेस नहीं कर पाएंगे, इस चीज़ का आप ध्यान रखेंगे। और यहाँ पर फ्रेंड्स कोई भी क्यूरी है तो आप इनसे हेल्प डेस्क पर संपर्क कर सकते हैं। इन्होंने यहाँ पर आपको पूरा जो कॉन्टैक्ट डिटेल्स है वो आपको प्रोवाइड किया हुआ है। और यहाँ पर जो आपके एडमिट कार्ड है वो आप ऑनलाइन ही निकाल सकते हैं, कोई भी पोस्ट के थ्रू आपको सेंड नहीं किया जाएगा। इसके बाद friends date, time and venue जो है एग्जामिनेशन की वो आपको बाद में बताई जाएगी, अभी यहाँ पर कंफर्म इन्होंने पूरा इसको नहीं किया है। और कैसे इसमें आवेदन कर सकते हैं इसका फुल प्रोसीजर आपको इन्होंने बताया हुआ है। बाकी जब इसका लिंक एक्टिवेट होगा तो फॉर्म फिलअप का वीडियो हम भी अवेलेबल कराएंगे आपको कि कैसे आप इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं बिना कोई गलती किए। तो यहाँ पर फ्रेंड्स जो ये वैकेंसी है आपके Calcutta High Court की, तो यहाँ पर इसकी ये नोटिफिकेशन आपके सामने है, जो कि अगर आप एलिजिबल हैं, अप्लाई करना चाहते हैं, अप्लाई कर सकते हैं। 11 जनवरी 2021 से दोपहर 12 बजे आपका ये फॉर्म स्टार्ट हो जाएगा। क्लोजिंग डेट इसको अप्लाई करने की 27 जनवरी 2021 है, जिसमें फ्रेंड्स रात तक आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद पेमेंट ऑफ फीस भी आप 27 तारीख तक जमा करवाएंगे और ऑफलाइन पेमेंट करते हैं तो भी 27 तारीख तक ही आप इसमें ऑफलाइन पेमेंट कर सकते हैं। और आपका जो ये फॉर्म है ऑफलाइन पेमेंट वालों के लिए, उनके लिए 28 तारीख तक वो अपना एप्लीकेशन फॉर्म जनरेट कर सकते हैं। एडमिट कार्ड कैसे डाउनलोड होगा, कब डाउनलोड होगा, इसकी डेट बाद में जारी की जाएगी। एग्जाम डेट और वेन्यू भी बाद में बताया जाएगा। और यही डिटेल इंस्ट्रक्शंस आपको यहाँ पर दिए गए हैं, जिसमें फ्रेंड्स आप यहाँ पर डिटेल्स को चेक कर पाएंगे। तो यहाँ पर फ्रेंड्स जो भी प्रोसेस मैंने आपको बताई है ये फ्रेंड्स सब आप डिस्क्रिप्शन में जाकर चेक कर सकते हैं और वहाँ पर फ्रेंड्स आपको इससे रिलेटेड जानकारी मिल जाएगी। वहाँ पर जाइए, डिटेल्स को चेक कीजिए जॉबरास्ता डॉट कॉम पर। अगर आप एलिजिबल हैं, अप्लाई करना चाहते हैं, अप्लाई कर सकते हैं। और अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर कीजिए। बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा YouTube channel. And last, thanks for watching.